Astro Raghav चैनल में आप सभी का स्वागत है। आखिर किस ग्रह के अशुभ होने से होता है मानसिक तनाव हमारे को? आपने देखा होगा कि काफ़ी लोग मानसिक तनाव में रहते हैं, उनको बहुत टेंशन रहती है, तरह तरह की टेंशन रहती है। सब कुछ होते हुए भी उनके दिमाग में कुछ ना कुछ ऐसा चलता रहता है जिनसे उनका मन परेशान होता है, और मन परेशान होने से शरीर, स्वास्थ्य सब कुछ उनका खराब होता है, उनका कहीं मन नहीं लगता है। वैदिक ज्योतिष विद्वानों के अनुसार अगर कुंडली में चंद्रमा और पाप कर्तरी योग बन जाता है, अगर चंद्रमा पीड़ित हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा जो है जब अगर कमज़ोर होगा तो हमारे को मानसिक तनाव बहुत जल्दी घेर लेता है। जैसे हमारी कुंडली में नौ ग्रह होते हैं और उसमें चंद्रमा मन का कारक माना गया है। अगर हमारा चंद्रमा ही खराब है, हमारा मन जरूर परेशान होगा। चंद्रमा की राशि जो है कर्क राशि जल तत्व है और स्वयं चंद्रमा भी जल तत्व है, और ये मनुष्य की भावना कारक है, भावना का प्रतीक है, मन का कारक है। अगर चंद्रमा ही आपका सही नहीं है तो आपका मन जो है परेशान रहेगा। शरीर में सबसे अधिक मात्रा जल की होती है। हमारे को अनाज एक दिन ना खाएं, अन्न ना खाएं तो रह सकते हैं, पर पानी बिना हमारा शरीर बिल्कुल भी नहीं चल सकता है, क्योंकि हमारे शरीर में जल की मात्रा बहुत अधिक होती है और इसीलिए मन और बुद्धि दोनों चंद्रमा से ही प्रभावित होती हैं। वैदिक ज्योतिष में विद्वान के अनुसार अगर किसी कुंडली में अगर किसी चंद्रमा पाप ग्रह से या कर्तरी योग हो या पीड़ित हो जाए तो मन जो है जातक का बहुत कमज़ोर हो जाता है, मानसिक तनाव से हो जाएगी। और अमावस वाले दिन जैसे आपने ध्यान से देखा होगा कि हमारा चंद्रमा घटता बढ़ता रहता है, और जब पूर्णिमा आती है तब हमारा चंद्रमा पूर्ण होता है, और जब अमावस आता है, अंधेरा होता है, तो चंद्रमा जो है ख़त्म हो जाता है, गायब हो जाता है। तो इसी प्रकार से अगर जैसे जब चंद्रमा मत्स्य के पास आते आते कमज़ोर हो जाता है, कृष्ण पक्ष की दसवीं से लेकर के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि के चंद्रमा के पास बल की कमी रहती है, इसीलिए जातक को चंद्रमा का शुभ परिणाम नहीं दे पाता है। तो ज्योतिष में ऐसी स्थिति में हम कुछ आपको उपाय बता रहे हैं, वो अगर आप करेंगे तो आपका जो है चंद्रमा सही होगा, आपको मानसिक तनाव जो है वो भी दूर हो जाएगा। सोमवार के दिन क्या करना है कि शुभ होरा लेना है। शुभ होरा में गायत्री यंत्र की पूजा करना है घर में स्थापित करके, और या मोती की माला अपने गले में धारण करें। दूसरा उपाय है, घर के सभी लोग पूर्व दिशा की ओर सिरहाना करके सोएं।
और इस प्रकार से सोने से कमरे में पहले छोटा सा कपूर का टुकड़ा जलाना है, बहुत बड़ा कपूर का टुकड़ा नहीं जलाना है, थोड़ा सा टुकड़ा लेना है और उसको जला देना है। जब आप सोने जा रहे हैं तो हनुमान जी का ध्यान करें या हनुमान चालीसा बगल में रख करके सोएं। अगर ये उपाय शुक्ल पक्ष के मंगलवार से आप शुरू करते हैं तो नौ मंगलवार होते ही आपका सारा असर दिखाई शुरू हो जाएगा और जो आपके मन में डर है, परेशानी है, वो दूर हो जाएगी। रात को सोते समय चांदी के गिलास में पानी भर करके रख दें, फिर अगली सुबह उठ करके उस पानी को गुलाब के पेड़ में डाल दीजिए। इससे धीरे धीरे आपका जो है तनाव कम हो जाएगा। या आप करिए कच्चे दूध में चीनी मिला करके जामुन के पेड़ की जड़ में डालें। ये उपाय आपको शुक्ल पक्ष के शनिवार से शुरू करना है और रोज़ ही करते जाना है। इसके अलावा हर अमावस की शाम को मंदिर में खीर अर्पित करें, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर इस प्रकार से हमारे बताए हुए उपाय आप करते हैं तो आपका कल्याण होगा, आपका जो है मानसिक परेशानी जो भी है दूर हो जाएगी। और अधिक जानकारी के लिए हमारे Astro Raghav चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर कोई बात पूछनी है तो व्हाट्सएप पे जुड़ करके भी आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।